नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे आप सभी लोग? तो आप सभी लोगों को बधाई हो, जितने भी हमारे भारतीय निवेशक हैं, ट्रेडर हैं, आपने आज हिंडनबर्ग को लपेट के पीटा है। और अब तो मैं कुछ ऐसे डेटा के साथ बाहर आया हूं ना, जिसको देख के हिंडनबर्ग बेचारा रो देगा, कांप देगा, उसकी सनसनी निकल जाएगी। क्यों? क्योंकि दुनिया जहां पर रो रही है महंगाई को लेकर, रिसेशन को लेकर, अनएम्प्लॉयमेंट को लेकर, वहीं पर अपना भारत देश पाँच साल के सबसे लोएस्ट इन्फ्लेशन रेट पर आ चुका है। यानी हमारे देश में महंगाई जो है वो पाँच साल के सबसे निम्न स्तर पर आकर टिक गई। अब आर बी आई इसको देखकर इतना खुश हो रही होगी कि मानो आज उनके यहाँ पार्टी है, क्योंकि किसी भी सेंट्रल बैंक की सबसे बड़ी गारंटी क्या होती है, सबसे बड़ा जॉब क्या होता है कि हम इन्फ्लेशन कितना हद तक कंट्रोल कर सके। और इसके लिए समस्त आर बी आई के या समस्त फाइनेंशियल डिपार्टमेंट की या जो जो लोग जिस तरीके से पॉलिसीज बनाते हैं उनके लिए आपको धन्यवाद कमेंट में एक बार बोलना चाहिए था। दोस्तों, आज का दिन हमारे लिए काफ़ी अच्छा रहा। हमने कॉल के अंदर भी पैसा बनाया, हमने पुट के अंदर भी पैसा बनाया और कल की पूरी स्ट्रेटेजी जानेंगे हम लोग आज की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से देखना। और अगर आपको मज़ा आता है दोस्तों इस चैनल पर तो एक बार प्लीज़ कमेंट कर दिया करो, लाइक कर दिया करो। सबसे पहले आज देखो मॉर्निंग के अंदर हमने ना बहुत अच्छा एक ट्रेड यहाँ पर उठाया था और पुट के अंदर ट्रेड उठाया था, जो थोड़ा बहुत डर था। उसके बाद हमने एक ज़बरदस्त निफ्टी का कॉल का ट्रेड उठाया था, जिसमें से भगवान की असीम अनुकंपा से पाँच लाख के आसपास का बना। अब आज जो डेटा आया है उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। वैसे ये Telegram चैनल आप लोग के लिए फ्री है, भूलना मत ज्वाइन करने को, क्योंकि अगर आप भूल जाओगे तो जो डेटा मैं आपको देता रहता हूँ, जो बातें मैं आपको बताता रहता हूँ, जो चार्ट मैं आपके साथ शेयर करते रहता हूँ, वो आप मिस कर दोगे। अब समझते हैं कि आज का मार्केट पहले कैसे चलेगा या कल कैसे चलेगा, उसको बाद में समझते हैं, पहले आज के बारे में फोकस करते हैं। देखो भाई साहब, सिंपल सी बात सुनिएगा। आज जो डेटा आया है वो आया है इन्फ्लेशन डेटा। अपना जो जुलाई का C P I inflation data आया है वो शार्प डिक्लाइन देखा है three point five four five four percent पे। अब मैं आप आप अंदाज़ा नहीं लगा पा रहे होगे, आपको लग रहा होगा सौरभ भाई इसमें कौन सी बड़ी बात है। मैं आपको अंदाज़ा लगा के दिखाता हूँ, तब आपको मजा आएगा। जो ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की बात थी, पिछली बार जो आया था वो आया था अपना आ, कितना, वो आया था five point zero eight percent. ये आया था पिछली बार का सी पी आई। और इस बार का जो फॉरकास्ट, यानी जो लोग बोल रहे थे कि यार इस लेवल पर आएगा, वो था three point six five percent, ठीक है। लेकिन आया कितना पता है दोस्तों? आया है इससे भी लो, three point five four percent. अब आप डिसाइड करो कि ये डेटा आपको क्या कह रहा है। ये डेटा आपको चीख चीख के कह रहा है कि जो इंडिया की इकोनॉमी है वो स्टेबल है, इंडिया में जो नौकरियां हैं, अब देखो मैं इस पे वो नहीं चाहता हूं कि आप मुझे इस पे पॉलिटिकल एजेंडा पर ले जाओ कि सौरभ कहाँ नौकरियां हैं, कैसे बोल रहे हो नौकरियां हैं, मैं वो वो आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, आप उसको टाल मटोल करके आप उसके बारे में डिस्कस करो। बट मैं बोल रहा हूँ कि जो इंडिया का स्ट्रक्चर है वो इसमें बहुत सॉलिड है। और कहीं ना कहीं देखो हिंडनबर्ग को तो मारो गोली, उनकी तो क्रेडिबिलिटी ऐसी खत्म हो गई। मुझे जो फीलिंग आ रही है, जो गट फीलिंग आ रही है, ये जो बड़ा सा मोमेंटम आप लोग देख रहे हो ना, ये मोमेंटम मुझे लग रहा है कि जो बड़े प्लेयर हैं उनको कहीं ना कहीं ये ये हिंट लग गया था कि यार ये जो मार्केट है उसके अंदर सीपीआई का डेटा कल बहुत पॉजिटिव आने वाला है। That's why सुबह से ही मार्केट बहुत बुलिश था, एक रीज़न। दूसरा रीज़न भक्ति, देशभक्ति तो अपने अंदर जगी गई थी तो हम लोग बेचे नहीं। अब इस डेटा को थोड़ा सा ट्रैक करने की कोशिश करो कि मार्केट यहाँ पर क्या कर रहा है। देखो जो मार्केट ये मोमेंटम किया, नो डाउट बड़े प्लेयर ने यहाँ पर पैसा अपना पहले से पार्क कर दिया है। अब दो सिचुएशन हो सकता है कि कल वो प्रॉफिट बुक करे। अब रिटेलर्स को ये न्यूज पता चल गई, आपको पता चल गया, वाह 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 सीपीआई बहुत अच्छा आया, इंडिया की इकोनॉमी बहुत स्टेबल, आप मुंह धोए नौ पंद्रह पर ट्रेड मारे और आपने ट्रेड क्या मारा पता है? आपने ट्रेड मारा कि सौरभ मेरे भाई मैं तो लूंगा कॉल। आपने कॉल लिया और जस्ट आपके साथ खेल हो गया। खेल पता है क्या हो सकता है दोस्तों? आपके साथ खेल ये हो सकता है कि सीपीआई डेटा आया, जो बड़ा प्लेयर है मान लो वो काम अपना कर लिया, let's assume कर लेते हैं वो उसने अपना काम कर लिया, वो कल धड़ाधड़ धड़ाधड़ यहाँ पर बेचने लगा, आपको लगेगा मार्केट बेरिश हो गया, आप पुट लोगे और तब सब पता चला मार्केट यहाँ से उठ गया। तो जो मैं आपको यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ उस साइकोलॉजी को आप एक बार समझ गए तो आपका काम बन जाएगा और बहुत अच्छी तरीके से आपका काम बन जाएगा। आइए उस साइकोलॉजी को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लोग चले आते हैं वाई टेट्रा के इस प्लेटफॉर्म पे। By the way Y Tetra के अंदर काफी ऑफर चल रहा है, अगर आप यूज करते हैं freedom thirty code, freedom thirty एक ही में मिला के, तो आपको काफी अच्छा ऑफर यहाँ पर मिल जाएगा। आज फिर एफ I A ने चार हज़ार करोड़ बेचा है, तो मार्केट चला कौन रहा है, इंडियन मार्केट चला कौन रहा है? अगर एक सवाल आपसे मैं पूछूं तो आप बोलोगे सौरभ भाई ये तो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि इंडियन मार्केट सिर्फ और सिर्फ डी I I चला रहे हैं, यानी अपना जो भाई लोग हैं, अपने जो रिटेलर्स हैं, अपनी जो इंस्टीट्यूशंस हैं, अपने जो स्टॉक मार्केट के काम करने वाले जो डोमेस्टिक प्लेयर है वो स्टॉक मार्केट चला रहे हैं, भारतीय बाजार। एफ I I को ऐसा क्या दिख रहा है वो मुझे भी नहीं पता, देखो वो आपको भी नहीं पता है। लेकिन अगर ये एफ I I का सेलिंग प्रेशर ड्राई नहीं हुआ दोस्तों, तो मैं बोल रहा हूं हमारी जो सेलिब्रेशन है वो तब्दील हो जाएगी दुख वाले सेलिब्रेशन में। क्योंकि कब तक, देखो यार मैं आपको इतना तो आपको पता होगा, मुझे बताने की कोई आवश्यकता नहीं, आप लोग इतने तो जानकार होंगे कि जो भी इकोनॉमी होती है मेरे भाइयों वो चलती है साठ गांठ से। एक कंट्री के साथ इंपोर्ट कैसा है, एक्सपोर्ट कैसा है, बात कैसा है, वार्तालाप कैसा है। अब अगर एफ I I मन बना के अपने स्टॉक मार्केट में बेच रहे हैं तो बुरा कुछ ना हो लेकिन ये खराब है। क्या ऐसा है जो एफ I Is को नहीं दिख रहा है? क्या ऐसा है जो एफ I Is को इंडियन मार्केट के अंदर खटक रहा है? दस हजार करोड़, तीन हजार करोड़, तीन हजार करोड़, दो हजार करोड़, चार, क्या है ऐसा बुरा इंडियन स्टॉक मार्केट में, जबकि इंडिया मार्केट का एक्सपेंशन अभी बहुत बचा हुआ है। इंडियन स्टॉक मार्केट का जी डी पी फॉरकास्ट बहुत अच्छा है, इंडियन स्टॉक मार्केट का इंडियन मार्केट का सी पी आई डेटा बहुत अच्छा है। तो इन पागलों को ऐसा क्या दिख रहा है जो हमें और आपको नहीं दिख रहा है? क्या हम किसी बबल में तो नहीं फंसते जा रहे? ये बहुत बड़ा मेजर सवाल है जिसका जवाब अभी मेरे पास नहीं है। अगर आपके पास हो, आपके दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग इकोनॉमिक रिसर्च करते हैं या बहुत सारे लोग बहुत अच्छे अच्छे सी ए हैं, सी एफ ए हैं जो मेरी वीडियोस देखते हैं, and I would like to know the answer. आप लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना। दूसरी चीज़ आज देख लेते हैं कि इन लोगों ने ऑप्शंस मार्केट में क्या किया है। तो देखो यहाँ पर ये प्रो एफ I I सब ने क्या किया है, अपने शॉर्ट को कवर किया, यानी ये लोग भाग गए हैं अपने शॉर्ट्स को, यानी ऑप्शंस बाजार में अभी भी ये बियरिश नहीं है, बुलिश है। तो मुझे जो समझ में आ रहा है हमें क्या करना चाहिए, हमें सिंपल बात है इस मार्केट की साइकोलॉजी को पकड़ना है कल के लिए। तो मेरा क्या प्लान रहेगा, क्योंकि मैं एक वीडियो अब डेली डालता हूँ स्कैल्पिंग का, आप लोगों ने उसको देखा और बहुत सराहा, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद है। जो लोग स्कैल्पिंग की वीडियो देखते हैं उनका नॉलेज सुपर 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 बढ़ रहा है। अब इसमें दो चार चीज़ें हैं जो मेरे को थोड़ा सा लग रहा है कि इधर उधर की बातें हैं जो मैं डिस्कस करता हूं आपके साथ। चलिए साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मार्केट ओपन होता है, मार्केट ओपन होने के बाद गिरता है। ये हमारा पुट का ट्रेड था, इसमें हम लोग सिक्सटी फाइव थाउजेंड बनाते हैं और ये चार लाख पाँच लाख रुपए यहाँ पर बने थे। उसके बाद मार्केट के अंदर क्या है कि ये मार्केट का पहला साइकोलॉजिकल लेवल है जहां पर मार्केट ने पैनिक ने पैनिक के साथ आपके साथ खिलवाड़ किया। बहुत सारे लोग पुट में घुसे होंगे, बहुत सारे लोग पुट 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 किए होंगे, उनको मार्केट ने बाहर निकाला। अच्छा, दूसरी चीज, फिर मार्केट ने वहां पर जो बड़े प्लेयर थे जो समझ गए थे सी पी आई डेटा के बारे में, जिनको भनक था, क्योंकि हर चीज डेटा जो है हर चीज लीक्ड रहती है। उसके बाद उन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया होगा, हो सकता है कॉल के अंदर पैसा बनाया, उसके बाद यहाँ पर उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग किया। अब सीन ये है कि अगर मार्केट कल के दिन गैप अप खुलता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे रिटेलर भी फंसे होंगे लास्ट मोमेंट में जो बी टी एस टी होल्ड करके गए होंगे, तो अब सीन ये है कि अगर कल के दिन मार्केट गैप अप खुल जाता है, एग्जाम्पल लो, तो फिर हम ये देखेंगे कि मार्केट अगेन fifty thousand eight thirty को क्रॉस करके फिफ्टी वन थाउजेंड या fifty one thousand two hundred की तरफ रवाना हो सकता है अगर गैप अप खुला तो। अगर market flat to gap down खुला तो मुझे जो लग रहा है और कैंडल्स की जो प्रॉपर्टीज उसको देखकर जो मैं आपको एज्यूम करके बता सकता हूं कि फ्लैट टू गैप डाउन में ये कम से कम बड़े प्लेयर इंडिया वाले ही, मैं बाहरी लोगों की भी बात नहीं कर रहा हूं, इंडिया वाले ही ट्राई करेंगे मार्केट को सौ दो सौ पॉइंट और नीचे गिराने का। और फिर वो इस लेवल पर, यानी जो लेवल मैं मार्क कर रहा हूं ध्यान से सुनिए, बाइंग लेवल है ये सारे fifty thousand two eighty two, इसको मैं ग्रीन कर दे रहा हूं, या तो इस लेवल से खरीदारी करेंगे ये, या तो ये एरिया से खरीदारी करेंगे। क्योंकि अगर मार्केट में ये लोग कल किसी भी लेवल पर खरीदारी कर रहे हैं तो वो हमारे और आपके काम लायक चीज नहीं है, आप समझो ट्रैप है।
पहली चीज, गैप अप हो गया बड़ा, तब तो भाई मामला फिट है, तब तो इक्यावन हज़ार इक्यावन हज़ार दो सौ के आसपास मार्केट को ये लोग ले जा सकते हैं, क्योंकि गैप अप होने में फिर क्या होगा कि जो रिटेलर यहाँ पैसा लगाए वो प्रॉफिट में आ जाएगा, उसका प्रॉफिट कम करने की इच्छा इनकी होगी नहीं, और प्रॉफिट दबाना मतलब इतना सारा पैसा वो लगाएंगे नहीं। Flat to gap down gap down के केस में आप ये एक्सपेक्टेशन रख सकते हो कि अगर मार्केट पचास हज़ार पाँच सौ से चार सौ के आसपास खुलता है तो तीन सौ से ढाई सौ पॉइंट का मोमेंटम आपको डाउन साइड में कल मिल जाएगा सुबह के सुबह। उसके बाद फिर से मार्केट रिवर्स होगा। और दूसरी चीज ये भी है कि यहां तक अगर फ्लैट मिला तो मार्केट यहां से भी रिटर्न हो सकता है, जहां पर आज एक नया स्विंग ये है, एक नया स्विंग ये है, तो या तो पचास हज़ार चार सौ पे बाइंग आएगी या पचास हज़ार दो सौ पे बाइंग आएगी, पचास हज़ार एक सौ पे बाइंग आएगी। ये तीन आपके लिए ऐसे लेवल्स में दे रहा हूं जिन पर आपको नज़र टिका कर रखनी है, नज़र बना के रखनी है कि ये लेवल्स पर आपको बाइंग करना है। पचास हज़ार आठ सौ तीस से लेके ये जो पूरा का पूरा एरिया है, अगर पचास हज़ार आठ सौ तीस के आसपास मार्केट रेजिस्टेंस फील करता है तो आपको सेल करना है मार्केट को, सो that आपको थोड़े बहुत यहाँ पर टारगेट मिल जाए। ये रही आज की एनालिसिस। पसंद है एनालिसिस तो please like, share, subscribe, comment कर दीजिएगा। Bye bye, have a great day.